नमस्कार आप सभी का स्वागत है हमारे इस प्रोग्राम में आज हमारे साथ दॉक्टर तुलिका शर्मा मैम जुड़ी हुई हैं आपका स्वागत है मैम हमारे जो सोशल वर्क के स्टूडेंट्स हैं या जो MSW कर रहे हैं BSW कर रहे हैं PhD कर रहे हैं मैम आज आपसे हम लोग समझना चाहेंगे कि फिल्ड वर्क यानि फिल्ड में जा करके सोशल वर्क के स्टूडेंट होने के नाते हमें बहुत सारी चीजें देखनी रहती हैं फिल्ड में समझनी रहती हैं कि क्लासरूम में जो हम पढ़ रहे हैं चाहे वो थियोरी आफ प्रत्म प्रत्म में जो समाजीग जो समस्याँ हैं उनका कैसे डाइगनासिस या पता लगाना एक काौंसिलिंग कैसे करनी हैं पी आरे पार्टिस्पैटरी अप्रेजल जो करना है जा करके ग्रामीड छहित्रों में ग्राम पंचायत में लोगों से कैसे मिलना है अगर आब शहर में हैं, तो शहर में जो जोग्डी जोपडिया है, या पानी पीने का जहाँ समस्या है, मच्छर है, या परिवार जो है, उन्में जो घरों में जो अच्छे संबंद नहीं है, उनको कैसे counseling के द्वारा जो है, हम society में, समाज में उत्प्रेरक, या catalyst की भूमी का निभा सकत एज ए सोशल वर्कर उन सभी बिंदों पर चर्चा करेंगे तो आपसे ये जानना चाहेंगे मैं कि सोशल वर्क के स्टूडेंट्स फिल्ड वर्क में जाने के लिए किस-किस तरह के उनके पास पास अपॉर्चुनिटीज होती हैं और साथ होते हैं किस-किस तरह के वेश होते हैं जिससे फिल्ड वर्क से रेलेटेड जाकर देखते हैं सीकते हैं समझते हैं यह बहुत ही अच्छा टॉपिक है सर क्योंकि MSW जो कर रहे हैं उनके लिए फिल्ड वर्क बहुत जरूरी होता ह तो हमारे MSW की बात करें या BSW की बात करें तो उसमें different different तरीके से field work किया जाता है तो अलग-अलग universities में अलग-अलग type की field work करते हैं लेकिन generally जो मैं अभी बताऊंगी वही field work होते हैं पहले हम लोग agency visit करते हैं agency मतलब कोई एक संस्था और उस संस्था का ब्रहमाण करना तो यह एक दिन का होता है एक दिन हम किसी संस्था में किसी organization में किसी institute में जाते हैं उस संस्था के बारे में बात करते हैं पूसते हैं उनके objectives क्या हैं उनके कौन-कौन से proposals चल रहे हैं किस तरीके से कारी किया जाता है structure कैसा है तो यह सारी चीज़े हम लोग पूछते हैं और कम से कम हम लोग 7 या 10 एजेंसिया विजिट करते हैं तो इससे क्या होता है अलग-अलग संस्थाओं में किस तरीके से कार किया जा रहा है किस उद्देश के लिए कारे कर रही है और संस्थाओं किस तरीके से समाज की problems को दूर करने के लिए प्रयास रहत है इस सारी चीज़ों का उससे पता चलता है और यह बहुत important रहता है क्योंकि MSW या BSW जो students कर रहे हैं वो कभी खुद भी अपना NGOs स्टार्ट कर सकते हैं सटप कर सकते हैं NGOs के लिए work करते हैं या समाज की समस्याओं को दूर करने के लिए वो भी प्रयास करते हैं इसलिए हम लोग सबसे पहले तो agency visit करते हैं और एक और important बात बता दें कि कोई भी जो भी कि हम लोग field work करते हैं उसके लिए सबसे पहला जो process होता है वो जहां हम field work कर रहे हैं उनकी permission लेना मतलब एक letter permission का letter उनके पास भेजना तो यह सबसे पहला मतलब मैडम अगर मैं इसको summarize करूँ तो यह है कि अगर मैं आपकी संस्था में आना चाहरा हूं जाहे वो government की संस्था हो महिलावाल विकास हो या कोई भी government का department हो या NGO कोई हो तो उस NGO में आप चुकी एक छात रहें विद्यार्थी हैं तो अपने college अपनी university या अपनी संस्था से एक letter लेके जाएं कि मैं यहां का विद्यार्थी हूं BSW MSW कर रहा हूं कर रही हूं मुझे आप अनुमाती दें परम और एक notepad लेके जाना चाहिए students को diary लेके जानी चाहिए अगर उनकी permission हो तो आप उनका interview भी ले सकते हैं पूछ सकते हैं उनसे video recording भी कर सकते हैं अगर वो allow करे अनुमती दें तो ताकि वो record में फोटोस तो ले ही सकते हैं कि हमारे पास एक तरीके से हम बोले तो नॉर्मल भ के जो fraternity है उसमें का जाता है कि फोटो खिचाई पर ध्यान ना दे के काम करने पर फोकस करें एशली सर रिपोर्ट बनानी जो परती है उनको लास्ट में विजिट के बाद इनको कोई भी field work करें उसकी एक रिपोर्ट बनानी परती है तो अगर हम फोटोस उसमें लगा दे तो यह तो हो गए agency विजिट अपनी च्वाइस के हिसाब से अपने area of interest के हिसाब से आट दस पंदरा जितना ज्यादा आप संस्थाओं में जाएंगे जितना ज्यादा उनके कारे प्रणाली को समझेंगे working system को समझेंगे उतना ज्यादा आपको confidence develop होगा उतनी ज्यादा आप पर भी देंगे तो आप ऐसा वहां जाके सीख सकते हैं दूसरा क्या एक एरिया है मैंदा दूसरा है सरे केस स्टडी यह हम लोग केस वर्क MSW में भी स्टुडेंट्स पढ़ते हैं उसी को हम लोग फिल्ड में करते हैं केस स्टडी तो इसमें क्या होता है केस मतलब एक व्यक्ति के ऊपर स्टडी करना कोई भी समस्या ग्रस्त व्यक्ति है चाहे वह सारीरिक रूप से हो चाहे वह मानसिक रूप से हो चाहे वह स्वास्त की रूप से यह सामाजिक रूप से समस्या ग्रस्त हो उसका अध्यान करना, उसकी study करना, तो यह होता है case study, तो हम किसी students की भी एक व्यक्ति के पास जाते हैं, वो व्यक्ति किसी संस्था से भी related हो सकता है, मतलब जैसे कि for example हम बोले कि बाल संप्रेशन ग्रह है, बाल ग्रह जा सकते हैं, अनाक आश्रम जा सकते हैं, ब्रद्धा आश्रम जा सकते हैं, महिला ब्रद्धा आश्रम, पुरुष ब्रद्धा आश्रम कहीं भी जा सकते हैं, तो वहां वो एक case study कर सकते हैं, एक व्यक्ति को ले कर, या वो अगर चाहें उनके आस परोस में कोई ऐस व्यक्ति दिख रहा है, single parent family है, childless family है, तो इस तरीके से भी वो case study कर सकते हैं. मतलब व्यक्ति विशेष पर केंदरित होता है, फोकस होता है कि व्यक्ति विशेष के जीवन से संबंधित, उसकी सफलताओं से, उसकी सामाजिक समस्याओं से, लेकिन हम इन व्यक्तियों पर case study करते हैं, और यह कि एक दिन का काम नहीं होता, इसमें हम लोग कई दिन उनके इन वाल रहे हैं, क्या ग्रूप में कर सकते हैं, नहीं से, case study group में नहीं कर सकते हैं, नहीं से, case study single करते हैं, क्योंकि case work करने का सबसे एक जो principle है, सबसे important है, वो है गोपनी यह तासर, कि आपको एक विक्ति जो आपको अपनी problem share कर रहा है, मतलब वो अपनी बातों को सारी चीजें इसमें लागू करते, क्योंकि हम जो पढ़ रहे हैं, क्लास में बैठ के, वो principle हमको यहां लागू करने है, यहां अपनाने हैं उन चीजों को, मतलब देखना हैं, क्या वो चीजें हो रही हैं, क्या लोग तही में अपनी समस्याओं को बता के तरह से वो महसूस कर पा रहे हैं, उनके लिए आप इतने दिनों में, जितने दिन आपने स्टडी किये, उतने दिन आप कुछ पदलाव कर पाए हैं, आप अपनी तरफ से उनको क्या दे पाए हैं, काउंसलिंग की जरिए उनको में कुछ चेंज आया है, क्या, यह सारी प्रोसेस इस केस नहीं सर, मतलब लोगों के साथ या उन से जुड़कर उनके ही अगर बिंदो को देखें तभी वो केस स्टडी में आएगा, जी सर, एक रेक्ति के समद्स के आजर आप तूर कर रहे हैं तो, गुरुप की है तो वो तो गुरुप वर्ख हो गया, जी, तो अगला क्या है? नेक्स्ट हम लोग करते हैं, रूरल केंप, रूरल केंप, ग्रामीर, शीविर, तो यह तो मैं भी बहुत इंटरेस्टेट हूँ जानने के लिए, गाउं में आप शीविर लगाए हैं, आप 10 दिन रह रहे हैं और वहां गाउं के बारे में जान रहे हैं, आप बताईए एक एरिया उनको सिलेक्ट करना पड़ता है, रूरल जैसा कि ग्रामीर एरिया हम देखते हैं, तो ग्रामीर एरिया उनको सिलेक्ट करना पड़ता है, वो स्टूडेंस अपना देख के अनुसार या उनको लगता है कि हमको इस गाउं में, इस छेतर में काम करने की जरूरत है तो वो खुद सेलेक्ट करते हैं उसके बाद साथ दिन का हम लोगों का रहता है तो साथ दिन हम लोग सुभा से रहने का तो नहीं होता है सर वहां रहते नहीं है लेकिन हम लोग सुभा जाते हैं और शाम को 5-6 बजे तक वापत आते हैं इन साथ दिनों में different activities के द्वारा हम उनकी help करने की या उनकी अपन उनको कुछ देने की कोसित करते हैं उनकी help करने की कोसित करते हैं उनके विकास के लिए अगर 1% भी contribution हम कर सकते हैं तो वो करने की कोसित करते हैं गाउं में देखते हैं समझते हैं उन गाउंवालों की या जो लोग हैं वहाँ उनसे बात करते हैं उनको बुलाते हैं प्रोग्राम और नाइस करते हैं उनकी समझ्यों को दूर करने के लिए आप प्रयास करते हैं और समझने की कोसित करते हैं अजे सुडेंट की गाउं में क्या स्थिति है परिस्थिति सीन किया है चुनावतियास किया है और तर्वादान क्या है यह ही करते हैं यह मैं सही हमा gelmiş पारा आ गयों हुर्ण लोग से बात करेंग और बहुत कि मिन जीन है क्ये क्वें करेंगे हुबर जिसे रें की नीट के अनुसार आवशक्ता के अनुसार जैसे एक दिन हम लोग पशु चिकिस्था शिविर लगा देंगे उसमें हम लोग फ्री दवाहियां देते हैं पशु चिकिस्था आप देंगी मेडम नहीं सही वही मैं आगे बोलने जा रही थी हम लोग का कॉंट्रिबूशन होता है लोगों को इखटा करने में उनको जागरुप करने में लेकिन दवाहियां हम लोग उनसे कॉंटेक्ट करते हैं वो पशु चिकिस्था ऐसे डॉक्टर्स आते हैं उनके सईयोग से हम उनको फ्री दवाहियां मतलब मैं भी एक्साइटेट हो रहा हू है रुषासन का शासन का लोकल अस्तर पर थानी अस्तर पर उनसे आप मिलते हैं उनसे कम्यूनिकेट करते हैं कि देखिए सर या जो मैडम है जो इंचार्ज है वहां के कि हम इस गाउं में पशु के चिकिस्था से सम्मझित शिविर लगाना चाह रहे हैं तो सर आप अपनी जो टीम है आपकी डॉक्टर्स की और जो भी स्टाफ की और दवाईयां वगारा ले करके आप इस गाउं में हमें जो है आप मिलिए हमारे स्टूडेंट्स रहेंगे और वहां जो पशु हैं उनकी चिकिस्था से संबंधित जो भी सुझाव देना है सलाह देना है दवाईय चेक अप करने है पशुओं के वह आप हमें हमें हवाल करी एज फैसिलिटेटर सोचल वर्क करके जो स्टूडेंट्स होते हैं उनकी भूमिका हो जाती है कि कैसे वो सोचल वर्क दिपार्टमेंट हेल्थ डिपार्टमेंट और गाउं वालों को कैसे जोडते हैं यही हम मैं स आप जो है कि जो है जो बिकाते सास्व प्र couldn be अंपने दिडिय के अपने केंप रख रहे हैं फफि इसको रिक्वेस्ट क करके एक फरमीशन उनको लेकर उनकी टीम बुलाकर गाउं महिलाओं की जो खून की कि इससी यह जिसको औस ब्लॉड प्रेशर कितना है हाइपरटेंचन है कि नहीं है ना ब्लड सूगर कितना है या चोटी मुटी जो बीमारियां है उनके लिए कैम लगवा कि आप जो है सोचल वर्ग स्कूडेंट होने के नाते नौकी समस्य अदूर करने की कोशिस करते हैं सिक्षा की छेतर में क्या करते हैं मैं गाओं में गर गया स्कूल में तो सिक्षा की छेतर में स्कूल में जाके स्टूरेंस पढ़ाते भी हैं और उनको सिक्षा के प्रती जागरुद भी करते हैं क्योंकि हम लोग देखते हैं कि ग्रामेर में गाओं के एरियाज में ड्रॉप आउट की बहुत ज़्यादा समस्या होती है तो उसके बारे में उनको अवेर करते हैं कि आगे भी पढ़ना है आगे बढ़ना है दूसरी बात ये बालिकाओं की सिक्षा को लेके अवेर करते हैं कि कई बात सोचते हैं कि लड़कियों की तो शादी कर देना है पढ़ा के क्या क तो parents को भी करते हैं और बालिकाओ को भी करते हैं और teachers से भी हम लोग बोलते हैं, insist करते हैं, आप भी समय समय पर इनको जागरूब करिए, उनके साथ खेलते भी हैं, जो students रहते हैं, छोटे वच्चे रहते हैं, रैली निकालते हैं, जिससे कि वो हम से जुड़ें, actually इस रूरल areas के जो लोग हैं, वो आप से किस तरह से जुड़ते हैं, उनको अपने आम में जोड़ना जरूरी है, अगर आप जाके सीधे भाशर देने लग जाएंगे, तो वो नहीं जुड़ेंगे, तो आपको उनके साथ लगना पड़ता है, जैसे हम लोग स्रमदान करने लगते हैं, कि सफाई करना है, सुक्षता गर रखना है, तो हम सवक्षता के अगर उनको जा के निबन सुना देंगे, या भाशर देंगे, तो वो नहीं मानने, हमको खुद उनके साथ सुक्षता करें. करने के वजाए करने में विश्वास रखना कि आप करिए वहां जाके कुछ काम करिए कुछ वहां लोगों को दिखा यह तो लोग खुद अपने आप जुड़ने लगते हैं और एक जो मैं सोच रहा था मैडम कि लड़कियों की जो सिच्छा की बात कर रहे हैं लड़कियों के साधी के बाद में वो जिस घर में जाती है अगर वो educated है पढ़ी लिखी है सोचने समझने की तीजे रखती है तो उस घर में भी जो है वो सामाजिक तौर पर आर्थिक तौर पर राजनेतिक तौर पर उनमें एक ससक्तिकरण एक जो है पर एक महिला सिक्षित रहेगी तो उसका पूरी परिवार सिक्षित रहेगा क्योंकि वो अपने बच्चों प으 बीर इस सीक्षा के परती प्रेशर करेगी जिए में लोगों ने देखा मैं ने बहुञब किया कि वहां गाव में 80% 10 में से 8 घर में TataSky लगा हुआ है TataSky लगा होना गाउ में चुकि 34 गड़ में बिजली बहुत ज़्यादा उत्पादन होती है बहुत जादा मतलब यहां गाउ में भी जो बिजली की समस्या नहीं होती है बाकी राज्यों की तुलना में तो बिजली होने के नाते और आर्थिक विकास होने के नाते, मतलब गाउं में जो लोग हैं, रोजगार पर रोजगार उद्धमिता के कारण, उनमें इतना जादा वो है, अवेरनेस है, इंटर्टेन्मेंट को लेके, कि वो DTS, डारेक्ट तू होम जो है, DTS ने टाटा स्काई मैंने देखा वो गाउं में लगे हुए हैं almost हर घर में एक आज दो घर में नहीं थे सरगी पाल की बात करें तो और आप जाके देख सकते हैं कि ये कितना जो है awareness create करता है क्योंकि टीवी जो है या जो internet है mobile जो है वो आज की डेट में लोगों को कितना जग रुखता कितना दिन करते हैं सब्सक्राइब करते हैं तो हम लोगों का रोज कॉंटेक्ट रहता ही है लेकि नाज्टी हम लोगों सरपंच जी को बलाते हीं प्राइब और उच अधिकारी को बलाते हैं जो और उस लास डे इसलिए important रहता है कि उस दिन हमारे students जो होते हैं वो साथ छह दिन उन्होंने जो किया होता है वो बताते हैं, प्रॉब्लम्स को बताते हैं, क्योंकि कई बार यह होता है कि हम अपने हमारे आज पास जो प्रॉब्लम रहती हैं उनको देख नहीं पाते हैं, तो students उन बातों को शेयर करते हैं, और कई बाते ऐसी भी बताते हैं, इन ऐसी चीज़ो इसको दूर कैसे करना है यह discussion उस दिन चलता है तो गाउं के सरपंच गाउं के पंचायत सच्चिव गाउं के जो लोग हैं आपके जो विद्यारती हैं वो सब साथमें दिन बैठते हैं और छे दिन की जो गतिविदी है activities हुई है उन पर चर्चा करके यह जो भी गाउं की समस् प्रफेशनल कोर्स इसलिए क्योंकि सिस्टमेटिक साइंटिफिक नॉलेज के हिसाब से हम सोशल वर्क करते हैं ना कि चैरिटी के हिसाब से तो जो आप कह रहे हैं साथमे दिन जो है या आठमे दिन जितना भी आप लंबा समय लें मेरा तो यह मानना है कि जतना ज्यादा आ अमेरिका या यह यूरोपियन कंट्रीज में अगर आप देखें तो सोशल वर्क का जो कैरिकुलम है जो सोशल वर्क की एक्तिविटी जह कम्यूनिटी वर्क जिसे हम कहते हैं अमेरिका में अल्मो सारे स्कूस कॉलेजिस में है कि आपको अपनी डीग्री प्राप्त करनी है डिप्लोमा लेना है तो कम्यूनिटी वर्क आपको करना ही करना है यह बहुत अच्छी चीज है वहां की तो और हमारे यहां वो specialized एक अलगी segment हो जाता है social work को लेकर के खैर अभी नई education policy जो आई है उसमें interdisciplinary research पढ़ाई लिखाई के बारे में बात हुई है नई सिक्षानीती में 2020 की जो है अब मैडम मुझे लगता है कि हमारे जो viewers है जो हमारे दर्शक है जो subscribers है जो हमारे चोटे भाई भहन है जो students है social work के उनको काफी हद तक clarity आई होगी कि field work में जो है किस तरह की गतिविधिया होती है चाहे वो agency visit हो चाहे वो case work related हो चाहे वो rural camp हो इसके अलावा भी कुछ और करते है चैनल हाँ जी सर्थ दो same visit है field work है block placement और summer placement इन दोनों में ही students एक agency select करते है अगर students नहीं कर पा रहे है तो teachers उनकी help करते है select करने में और 45 days one month इस तरीके का time period होता है इस time period में उनको totally as a जैसे हम लोग job में जाते है वैसे ही उनको वहाँ पर काम करना होता है internship तो almost matter मुझे लगता है कि हार सेक्टर वाला वही है कि engineering में है तो आप internship करने गए है management में है आप com जो है computers में है अगर आप MCA मतलब computer science में अगर आप है social work में है को को विल्मिला के internship में यही होता है कि Sandście से जूडते हैं समस्था में यहाँ देखते हैं काम करतें हैं सीखते हैं चीजों को एक लंबे समय में एक डेढ़ महीने दो महीने जितना आपकी समस्था आपको याप को या आपकी university college में जो नीयम ही कि आपको एक महीने के लिए जाना है दो स्टाइल से वो जब इंट्राक्ट होते हैं जो HR मैनेजर्स हैं तो उनको भी लगता है कि अगर आप अच्छा कर रहे हैं तो उनको लगता है कि नहीं एक अच्छा कैंडिडेट चाहे आप लड़के हो ये लड़की हो वो आपको hire करने के लिए कि आपका course पूरा हो जाएगा तो आप हमारे साथ जुड़िए हमारे साथ काम करें क्योंकि जो अच्छे लोग होते हैं या अच्छी जो चीजे होती है सब लोग चाहते हैं कि वो हमारे साथ जुड़ें तो जो एक question आता है आप लोगों का कि सर हमने MSW कर लिया है और हमें job के लिए opportunities कम मिल रही है या limited है या नहीं मिल रही है तो मैं आप लोगों को हमेशा यही कहता हूँ अपनी personality develop करें अपनी knowledge develop करें अपनी skill develop करें तो madam एक question फिर आपका ये हो सकता है या students को हो सकता है कि सर इसकिल क्या skill की बात कर रहे हैं skill जो social worker की skill होती है skill पर हमारा वीडियो भी है वैसे नहीं लेकिन एक question हो सकता है कि सर आप skill की बात करते हैं किस तरह की तो मैं ये answer देता हूँ उसका देखिए आज की rate में आप जहां भी काम करने जाए किसी भी sector में काम करने जाए तो आप जो भी काम करेंगे आपको उसकी reporting करनी होगी तो first thing communication is skill some pressure का causal आप बात कैसे कर रहे हैं आपसे एक मिनट पर पूछा जा रहा है आपके बारे में interview में कि आप अपने बारे में बताईए आप अपने बारे में बार डेटा में तो सब कुछ लिखाई हुआ है वो तो मैं पढ़के समझी जाओंगा या मैड़ा मी समझ जाएंगी पर आपके अंदर में main importance जो कागज पर नहीं लिखी हुई है जो उस समस्था को आगे बढ़ा सकती है या उसमें हो सकती है आगे तो सबसे पहला communication किस तरह से आप बात करते हैं किस तरह से रिपोर्ट कर लिखते हैं लिखने की जो style है किस तरह से कम सब्दों में ज्यादा चीजों को बताते हैं फोटो लगा करके जैसे बात कर रही थी मेडम की फोटो लगा के रिपोर्ट कैसे फिर कम्प्यूटर का skill कम्प्यूटर पे लैप्टॉप पे काम करने का Excel sheet बनाने का PowerPoint presentation बनाने का Microsoft Word में काम करने का जो है आपको थोड़ा पता होना चाहिए कि अगर कोई रिपोर्ट बनाना हो मैं तुरंट कैसे जाके बना सकता हो बना सकती हो यह कि skill है पॉशल है कि आप कम्प्यूटर पे काम करते हैं लिखते हैं बोलते हैं दूसरा presentation skill कैसे present करते हैं चाहे वो कोई जरूरी नहीं कि PPT PowerPoint presentation हो presentation का मतलब है कि आप अपनी बात को कैसे रखते हैं उस मुद्दे पर जिस पर वहां कहीं पर meeting में या कहीं पर बात चल रही है तो communication skill, computer skill, presentation skill और आपकी body language body language मतलब यह है कि आपके शरीर की भासा क्या है मतलब आप कैसे आप जो है अपने विचारों को व्यक्त करने के लिए इसे मेरे हाथों का movement अगर आप देख रहे हों तो वो एक तरह से convince करते हैं किसी बात को कहने में पर इसका मतलब आई-contact आपका कितना है तो यह सब skills हो गई knowledge होनी चाहिए updated daily आप paper पढ़ें paper में देखें कि समाजिक मुद्दों से संबंदित सरकार के कौन से नियम कौन से कानून कौन से अधिनियम आये हैं उनसे हमें हमारे field में क्या प्रभाव पढ़ रहा है तो यह जो चीजें हैं यह आप करेंगे तो आपको job मिलेगा और यह internship का ऐसा मौका होता है opportunity होती है जहां पे आप अपने prospective employer जो भविस्त में आपको नौकरी दे सकते हैं उनसे आप जोड़ते हैं भले ही एक महिने का टाइब मिलता है और उसमें आप अपने आपको उनके साथ जोड़ के काम करते हैं तो उनको जो अच्छा लगता है तो आपसे जरू रखेंगे वो अपने जितना जाद आप काम देखेंगे, जानेंगे, सीखेंगे, समझेंगे उतना जाद तो आप अच्छा काम कर पाएंगे तो मेडम आज आपने बहुत बहुत अच्छे तरीके से बताए कुछ और पॉइंट अगर आप कहना चाहें नहीं तो फिर हम लोग वाइंड आप करेंगे आज का मेरे ख्याल से सर बहुत कापी हो गया है तो हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, जो वीवर्स हैं, जो मेरे छोटे भाई भहन हैं आप सभी को बहुत बहुत काम नहीं नह वर्स की और आप आगे बढ़ते रहें कुछ specific अगर आप कुछ जानना चाहते हैं, विशेज या कुछ एक unique चीज किसी भी बिंदू पर आप चर्चा चाहते हैं जिसे bar data कैसे बनाएं CV कैसे बनाऊं, मैं क्या लिखूं सर तो एक आप उस पर हम वीडियो बना सकते हैं तो यह जो छोटे छोटे इंटाइंशिप्स related में दिमार में भी आ रहा था अगर इस सबसे आप जानना चाहते हैं तो आप comment करिए और हमको बताईए कि आप क्या जानना चाहते हैं हम उससे बहुत ही specific जो है आपको एकदम to the point जानकारी देंगे तब तक के लिए नमस्कार